आज प्रधानमंत्री जी ने प्रातःकाल लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए भारतीय जनता पार्टी का लोक कल्याण संकल्प पत्र जारी किया है। बहनों और भाइयों, विकसित भारत की संकल्पना पर आधारित युवा, महिला, गरीब और किसान, इस चार आधार स्तंभों पर आधारित आत्मनिर्भर भारत से विकसित भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए पूरे देशवासियों से प्रधानमंत्री जी ने समर्थन मांगा है। और मैं तो देश के अंदर कई राज्यों में मुझे जाने का अवसर प्राप्त हुआ है इस दौरान। बहनों और भाइयों, अस्सी लोकसभा सीट तो अकेले उत्तर प्रदेश में है। मैं कल भी उत्तराखंड में था, आज भी उत्तराखंड में हूं। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की पिचासी की पचासी सीटें मोदी जी के गले का हार बनेंगी, इसमें कोई संदेह नहीं। पूरे देश के अंदर एक विश्वास पैदा हुआ है। बदलते हुए भारत को आज की पीढ़ी देख रही है। एक नया भारत जिसका दुनिया के अंदर सम्मान भी है, जो सुरक्षा भी देना जानता है और दुनिया को सुशासन का मॉडल भी देता है। विरासत और विकास का अद्भुत समन्वय। काशी में काशी विश्वनाथ धाम तो केदारनाथ में केदारनाथ धाम, बद्री विशाल का धाम भी भव्य स्वरूप ले रहा है तो पाँच सौ वर्षों के बाद अयोध्या में रामलला भी विराजमान हो गए हैं। बहनों और भाइयों, ये आस्था का और विरासत का और विकास का ये अद्भुत संजोग। आज मैं प्रातःकाल जब श्रीनगर गया, देहरादून ऋषिकेश से लेकर के कर्णप्रयाग तक रेलवे लाइन दिख रही है। श्रीनगर में एन I T, medical college, ये सभी बन चुके हैं। यानी ये चीजें दिखती हैं कि आज की आवश्यकता के अनुरूप दुनिया के अंदर जो पहले था, जिसके लिए भारत ये मानता था कि ये हमारे यहां भी होता, आज आई I T है, आई I am है, एन I T है, ट्रिपल I T है, एम्स है, मेडिकल कॉलेजेज है।
एक लंबी श्रृंखला देश के अंदर आज हम सबको देखने को मिल रही है। वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी की स्थापना हो रही है और गरीब कल्याणकारी योजनाओं की तो कोई शान ही नहीं। अस्सी करोड़ लोग देश के अंदर पिछले चार वर्ष में फ्री में राशन की सुविधा का लाभ प्राप्त कर रहे हैं। साठ करोड़ लोगों को पांच लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का कवर मिल रहा है। पांच पचास करोड़ लोगों को जनधन अकाउंट खोले गए हैं। बारह करोड़ किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का सौगात है। बारह करोड़ गरीबों के घर में शौचालय बन गए हैं। दस करोड़ गरीबों को उज्ज्वला योजना के कनेक्शन मिल गए हैं। हर घर नल की योजना साकार हो रही है। चार करोड़ गरीबों के मकान बन गए हैं। बहनों और भाइयों, आज के संकल्प पत्र में भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि दस वर्ष में भले ही इतना किया है, अगले तीन वर्ष में तीन करोड़ और गरीबों को मकान देंगे। बहनों और भाइयों, पांच वर्ष तक लगातार ये राशन की सुविधा का लाभ गरीबों को प्राप्त होगा। यही अंतर है। कांग्रेस की सरकार के समय लोग भूखों मरते थे, आज कोरोना जैसी महामारी का सामना करते हुए भी वर्तमान भारत अस्सी करोड़ लोगों को फ्री में राशन दे रहा है। और भारत से अलग हुए पाकिस्तान की स्थिति क्या है? यहां तो अस्सी करोड़ लोगों को फ्री में राशन, वहां एक जून रोटी के लिए, एक रोटी के टुकड़े के लिए छीना झपटी आप वहां पे रोजमर्रा की चीज देखते होंगे। भीख का कटोरा लेकर के पाकिस्तान दुनिया के अंदर घूम रहा है। बहनों और भाइयों, यही है, एक तरफ नेशन फर्स्ट के साथ मोदी जी है और दूसरी तरफ कांग्रेस नेतृत्व में फैमिली फर्स्ट को लेकर के इन लोगों की कोई प्राथमिकता नहीं। इनके समय युवा बेरोजगार होता था, आज युवा के लिए रोजगार की व्यवस्था है। उनके समय जातिवाद का नंग तांडव होता था, आज राष्ट्रवाद का अलग जगाया जा रहा है। उनके समय तुष्टीकरण के नाम पर कहा जाता था कि देश के संसाधनों पर पहला अधिकार मुसलमानों का है, और मोदी जी ने कहा नहीं नहीं, भारत के अंदर हर गांव, हर गरीब, हर किसान, हर नौजवान, हर महिला का देश के संसाधन पर अधिकार है। और हमने कहा नहीं, तुष्टीकरण नहीं, संतुष्टिकरण, सबका साथ सबका विकास। बहनों और भाइयों, सुरक्षा का मॉडल ऐसा, दो हज़ार चौदह के पहले पाकिस्तान या देश का दुश्मन कहीं भी भारत की सीमा का अतिक्रमण कर देता था।
लोग आंखें बंद कर देते थे। आज क्या स्थिति है? अगर कहीं कोई पटाखा तेजी से फट जाए ना तो भी पाकिस्तान सफाई देता कि देखो हमारा हाथ नहीं है, क्योंकि इसे मालूम है कि अगर वह समय रहते नहीं दिया और कहीं भौएं तन गई तो न जाने कहां एयर स्ट्राइक हो जाए, लेने के देने पड़ जाएंगे उसको। नक्सलवाद समाप्त, कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर समाप्त, आतंकवाद की जड़ पर अंतिम, उसकी ताबूत पर अंतिम कील ठोकने का काम भी कर दिया गया। और कैसे सुरक्षा का मॉडल होना चाहिए। लोग कभी कभी कहते हैं मुझे कि उत्तर प्रदेश में ऐसा तो नहीं है कि अपराधी और माफिया के खिलाफ कार्रवाई होगी उत्तराखंड की तरफ जाएंगे। अरे हमने कहा उनको इस लायक ही नहीं छोड़ेंगे कि उत्तराखंड में जा सकेंगे। लोग कहते हैं जेल भेज जाएंगे फिर करेंगे। अरे हमने कहा जेल जाने के पहले जहन्नुम के रास्ते खुले होंगे उनके, चिंता मत करो। और इसलिए भाइयों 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 अब मैं आपके बीच आया हूं आपसे कहने के लिए, टिहरी की ये प्रतिष्ठित सीट बहुत मायने रखती है। महाराजा मानवेंद्र शाह जी ने कई बार यहां का प्रतिनिधित्व किया। भगवान बद्री विशाल और केदारनाथ धाम के प्रतिनिधि के रूप में यहां की जनता जनार्दन उन्हें सम्मान देती रही है। और बहनों और भाइयों, यह है विरासत का सम्मान। विरासत को हम इस रूप में सजो करके रखे रहे, सम और विषम परिस्थितियों का सामना करते हुए हमने अपने प्रतिनिधि के रूप में मान करके उनके अनुसार मुहूर्त तय करवाते हैं, कब हमारे तीर्थ के मुहूर्त तय होने हैं, और उस मुहूर्त के अनुसार फिर हम अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। ये तो सौभाग्य है टिहरी लोकसभा क्षेत्र के लोगों का कि वही विरासत को आप भी आज संभाल करके आगे बढ़ा रहे हैं। इसके लिए मैं आपका अभिनंदन करता हूं। बहनों और भाइयों, यही तो विरासत और विकास का अद्भुत संजोग आज भारत को दुनिया के अंदर एक विशिष्ट स्थान दे देता है। लोग इसी चीज को लेकर